ओम श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दे। Story name is Billionaire Husband and this story is begin from chapter 120 and guys don't forget to share your reviews and put on your earphones before starting the video for better experience. तो चलिए शुरू करते हैं। अब तक आपने पढ़ा, विद्युत आप इतना रिलैक्स कैसे हो सकते हैं? विक्रम आपका भाई है और शिवानी मुझे फ़ोन करके वह बेचारी कितना रो रही थी, धारा ने परेशान होते हुए कहा। हाँ पर तुम इतना परेशान क्यों हो रही हो? आखिर विक्रम तुम्हारा है ही कौन? वह बस मेरा भाई है और तुम्हारी बहन का पति, तो उसकी चिंता करने का काम हम दोनों का है। शिवानी रो रही है तो उसे रन दो, बल्कि मैं तो कहता हूँ तुम उससे भी साफ साफ कह दो कि तुम्हें विक्रम से कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ विधान की जिम्मेदारी है तुम्हारी, विक्रम से तुम्हारा कोई लेना देना नहीं, विद्युत ने नाराजगी भरे स्वर में कहा। धारा जानती थी कि विक्रम और विधान की बात सुनकर धारा ने विधान को लेकर बहुत सेल्फिश साउंड किया था। वह चाहती तो ये भी कह सकती थी कि विद्युत कुछ भी कीजिए पर दोनों को बचा लीजिए। अब आगे, लेकिन धारा के अंदर की माँ की ममता ने उसे ऐसा कहने का मौका ही नहीं दिया। वह बस अपने बेटे के बारे में ही सोच पाई, जिस बात का गिल्ट भी अब धारा को हो रहा था, क्योंकि आखिर वह विक्रम की भाभी भी थी, विक्रम के लिए भी तो इस कोई जिम्मेदारी बनती है। लेकिन उसने तो विद्युत के साथ ऐसा बिहेव किया कि अगर विक्रम को बचाना है तो जो भी करना है वह सब विद्युत जाने पर धारा को तो सिर्फ अपने बेटे से मतलब है। इसीलिए धारा विद्युत की नाराजगी की वजह भी समझ सकती थी और उसे मनाना भी चाहती थी, लेकिन विद्युत तो इस बार जैसे धारा को उसकी गलती का एहसास कराकर ही मानने वाला था। वैसे भी विद्युत को पहले ही पता चल चुका था कि विक्रम को किसी ने शूट करने की कोशिश की है और गोली उसके शोल्डर के नीचे कट मारती हुई निकल गई है, इसीलिए उसने विक्रम की सिक्योरिटी और टाइट कर दी थी और साथ ही साथ विक्रम और शिवानी को आज ही मनाली से वापस बुलवा लिया था। दूसरी तरफ फ्लाइट में बैठी शिवानी अब भी विक्रम के सीने से लगकर रोए जा रही थी कि अगर वह बर्फ देखने की अपनी ख्वाहिश के बारे में विक्रम को नहीं बताती तो शायद विक्रम को गोली नहीं लगती। और विक्रम प्यार से उसके सर पर हाथ फेरते हुए उसे समझाया जा रहा था कि अगर किसी को विक्रम को गोली मारने ही होती तो वह तो दिल्ली में भी ट्राई करता, आखिर विक्रम पर गोली चलाना उसके शूटर के लिए इतना जरूरी जो था जो वह यहाँ मनाली तक सफर करके आया था। पर शिवानी को तो अभी विक्रम के गोली लगने पर सिर्फ अपनी गलती नजर आ रही थी कि ना वह यहाँ आती और ना ही विक्रम पर गोली चलती। दूसरी तरफ खन्ना विला में परिधि इस समय अधिराज की दिमागी कश्मकश को समझ सकती थी। अधिराज भले ही परिधि के साथ अपने रिश्ते को एक्सेप्ट करके आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अभी भी स्वरा की यादें उसे पीछे खींचने की कोशिश कर रही है और वह स्वरा की यादों और परिधि के प्यार के बीच ना ही किसी एक को चुन सकता है और ना ही किसी एक को छोड़ सकता है, क्योंकि जिस दिन परिधि अधिराज को छोड़कर चली गई थी उस दिन उसे खो देने का डर एक पल को अधिराज को उसके अतीत की यादों से पूरी तरह से बाहर ले तो आया था, लेकिन उसके बाद उन दोनों के बीच जो हुआ वह पल शायद अधिराज को मजबूर कर रहे थे मन ही मन अधिराज को स्वरा का गुनहगार मानने के लिए। परिधि ने आज अधिराज से बात करने के बारे में सोच रखा था, इसलिए वह जैसे ही हॉस्पिटल से आई वह इंतजार कर रही थी अधिराज के ऑफिस से वापस आने का। थोड़ी ही देर में अधिराज भी ऑफिस से आ गया था और वह सीधा वॉशरूम की तरफ चला गया था शॉवर लेने। थोड़ी देर बाद अधिराज जब फ्रेश होकर आया तो परिधि ने उससे पूछा, अधिराज याद है एक दिन मैंने आपसे कहा था कि आप जब भी कंफर्टेबल होंगे हम बैठकर आपके पास्ट के बारे में ढेर सारी बातें करेंगे, अगर आप चाहे तो हम अभी कर सकते हैं, शायद इससे मुझे आपकी काउंसलिंग करने में आसानी होगी। अधिराज जानता था कि परिधि उसे अतीत की कड़वाहट से बाहर लाने की पूरी कोशिश कर रही है, इसीलिए वह भी इस बात में उसका साथ देने की पूरी कोशिश करता था, इसलिए अधिराज ने हाँ में सर हिलाया। तो परिधि अधिराज का हाथ पकड़कर उसे सोफे की तरफ लाकर बिठाते हुए खुद उसकी गोद में बैठ गई और उसे प्यार से गले लगाते हुए बोली, हो सकता है अधिराज आज हमारे बीच जो बातें हों उससे आपको बहुत तकलीफ हो, लेकिन मेरी बात मानिए, मन में दबी बातें अगर हम किसी के सामने, खासकर किसी अपने के सामने कह दे तो मन बहुत हल्का हो जाता है। कहते हुए परिधि अधिराज को हक किए हुए उसकी पीठ पर हाथ फेर रही थी। जब उसने देखा कि अधिराज उसकी बात पर कुछ भी नेगेटिव रिएक्ट नहीं कर रहा है तो वह समझ गई कि अधिराज उससे बात करने के लिए तैयार है। अगले ही पल परिधि ने अधिराज की गोद में बैठे हुए ही उससे थोड़ा अलग होते हुए सवाल किया, अधिराज क्या आप मुझे बता सकते हैं जब स्वरा आपसे शादी करने के लिए इंडिया आई थी तो आप दोनों के बीच क्या हुआ था? हाँ, वह चाहती थी कि हमारी शादी कुछ दिनों बाद हो, लेकिन मैं ही उससे शादी करने के लिए इतना डेस्परेट था कि उसे जल्दी ही इंडिया बुला लिया ताकि हम लोग जल्द से जल्द शादी कर सके। स्वरा को इंडिया बुलाने की वजह मैं अकेला नहीं था बल्कि उसके डैड भी थे, क्योंकि वह चाहते थे कि अपने रिटायरमेंट से पहले वह अपनी बेटी की शादी कर दें। इस बारे में उन्होंने मुझसे बात भी की थी, इसीलिए मैंने जिद करके स्वरा को यहाँ बुला लिया था, अधिराज ने इमोशनल होते हुए कहा। फ्लैशबैक। अधिराज परिधि को बताता जा रहा था कि कैसे स्वरा के पिता के कहने पर उसने स्वरा को इंडिया बुला लिया था ताकि उन दोनों की शादी जल्द से जल्द हो सके। पंडित जी ने स्वरा के पिता और सुधीर जी के बात करने पर शादी का मुहूर्त एक हफ्ते बाद का दिया था, पर उन्होंने शादी में कुछ अड़चने बताई थी। उसी के निवारण की पूजा के लिए मालती जी अगले दिन सुबह सुबह मंदिर जा रही थी और अपने साथ अधिराज और स्वरा को भी ले जाना चाहती थी। लेकिन स्वरा लंबी ट्रेवलिंग करके आई थी, इसीलिए उसे जेटलैग फील हो रहा था और इसीलिए वह घर पर रुकना चाहती थी। इसीलिए उसने माँ से कहा भी कि वह ये पूजा किसी और दिन रख लें। उसे ये कहकर मंदिर के लिए निकल गई कि वह चाहे तो अगली पूजा में शामिल हो जाएगी, पर आज क्योंकि उन्होंने पंडित जी से बात कर ली है, इसीलिए आज की पूजा के लिए उन्हें जाना चाहिए। मैं और माँ पूजा के लिए निकल गए। मैं भी स्वरा से कितना कहा कि वह हमारे साथ चले, लेकिन स्वरा थकान की वजह से घर से जाने को ही तैयार नहीं हुई। पापा और भैया को ऑफिस निकलना था और अंश छोटा था, इसलिए सोनल भाभी भी हमारे साथ नहीं जा सकी। हम मंदिर पहुँचे तो उसे दिन लगन और शुभ मुहूर्त होने के कारण वहाँ बहुत भीड़ थी, जिससे वहाँ भगदड़ मच गई और हमें बिना पूजा के ही वापस आना पड़ा। लेकिन जब मैं और माँ घर पहुँचे तो यहाँ मौत का मातम पसरा हुआ था। भैया भाभी और स्वरा तो पहले ही नाश्ते में जहर मिला होने के कारण दम तोड़ चुके थे, लेकिन पापा ने तो मेरी गोद में सर रखकर ही दम तोड़ा था और मुझे बताया भी कि उन लोगों के साथ क्या हुआ है। मेरे परिवार के लोगों को जहर देने के तुरंत बाद ही मेरा वह दुष्ट चाचा ये घर छोड़कर भाग गया था और तो और उसने इस घर के वफादार नौकरों को भी गन पॉइंट पर घर से बाहर भेज दिया था। सिक्योरिटी भी घर के अंदर नहीं आई क्योंकि यह कांड किसी बाहर वाले का नहीं बल्कि हमारे परिवार वाले का किया धरा था, जिसका उन्हें कानों कान पता तक नहीं चला। एक पल के लिए मुझे लगा जैसे कम से कम अंश तो बच गया होगा, लेकिन जब वह मेरे पास चाचू चाचू करते खून की उल्टियाँ करते हुए आया तो मैं तो जैसे जीते जी उस पल मर गया था। माँ घर के लोगों की ऐसी हालत देखकर पहले ही बेहोश हो गई थी, लेकिन मैं इतने मजबूत दिल का था कि मैं बेहोश नहीं हुआ और मेरा टू साल का भतीजा जो हमेशा मेरी गोद में मेरे हाथों में खेला था, उसने मेरे इन्हीं हाथों में मेरा नाम लेते लेते दम तोड़ दिया था। कहते हुए अधिराज अपने हाथों से अपने सर के बाल ना नोचने लगा था। उसी दिन वह घर का छोटा बेटा हर काम की जिम्मेदारी अपने बड़े भाई पर छोड़ देने वाला छोटा भाई अपने भतीजे के साथ बच्चा बनकर खेलने वाला चाचा और एक लड़की से दीवानों की तरह प्यार करने वाला आशिक, ये सारे अधिराज खन्ना तो जैसे उसी दिन मर गए थे। उसी दिन जन्म हुआ एक गुस्सैल और अपने अलावा किसी की परवाह न करने वाले अधिराज खन्ना का जन्म। फ्लैशबैक एंड। अधिराज से बात करने के बाद आज परिधि को पता चला था कि अधिराज के अंदर इतना गुस्सा, इतनी तकलीफ क्यों भरी हुई है, क्यों वह चाहकर भी सब कुछ भूलकर आगे नहीं बढ़ पा रहा है, क्यों वह परिधि को दिल से प्यार करने के बावजूद स्वरा का अपनी जिंदगी से जाना बर्दाश्त नहीं कर पा रहा है। परिधि ने प्यार से अधिराज का चेहरा अपने हाथों में लेते हुए उसके आंसू पोंछते हुए कहा, अधिराज ये सब एक हादसा होने के साथ साथ आप ही के चाचा की की हुई साजिश भी थी और आपने मुझे जो कुछ बताया क्या आपने उसमें यह नोटिस नहीं किया कि स्वरा को इंडिया बुलाने वाले आप अकेले नहीं थे, उसके पापा भी थे और अगर वह यहाँ आई भी थी तो वह आपके और माँ जी के साथ मंदिर भी तो जा सकती थी, लेकिन वह नहीं गई। आप जानते हैं क्यों? इस क्यों का जवाब जानने के लिए अधिराज इमोशनल होकर सवालिया नजरों से परिधि की तरफ देखने लगा। तो परिधि में उसे अपने सीने से लगाते हुए कहा, क्योंकि अधिराज जितनी अजीब ये जिंदगी है उससे कहीं अजीब मौत होती है। उसे जब जिसे जहां बुलाना होता है वह बुला ही लेती है और उसे इंसान को उसकी मौत होने वाली जगह पर रोक कर रखती है, वहां से कहीं जाने नहीं देती। वरना आप ही सोचिए ना, स्वरा का आपके घर तक जाकर मंदिर ना जाना और उससे भी बड़ी बात इंडिया आकर भी अपने पापा के घर ना जाकर आपके घर आ जाना। आप खुद सोचिए ना, अधिराज भले ही स्वर को इंडिया बुलाने में आपका 50% हाथ था, लेकिन उसका अपने घर जाने की बावजूद यहाँ आना और फिर यहाँ से मंदिर ना जाना, ये सब तो आपने नहीं किया था ना, तो फिर आप खुद को उसकी मौत का दोषी क्यों मानते हैं? परिधि के सवाल अधिराज के दिमाग पर तो असर कर रहे थे, लेकिन उसके दिल पर नहीं। वह परिधि की किसी बात का जवाब नहीं दे रहा था, चुप था और उसकी इस चुप्पी का मतलब भी परिधि समझ गई थी। परिधि ने अधिराज का चेहरा अपने सीने से हटाते हुए उसकी आंखों में देखा और बारी बारी से उसकी आंखों को चूमते हुए बोली, आप सोच भी नहीं सकते कि यह कहना और पूछना मेरे लिए कितना मुश्किल है, लेकिन फिर भी आपसे एक सवाल पूछती हूँ, अगर उस दिन स्वरा की जगह आपकी मौत हुई होती तो क्या आप चाहते कि आपकी स्वरा सारी जिंदगी आपकी याद में तड़पती रहे, सारी जिंदगी अकेली रह जाए और आज जितनी दर्द भरी जिंदगी आप जी रहे हैं, क्या आप चाहते कि आपकी स्वरा भी वैसी जिंदगी जिए? कहकर परिधि अधिराज का जवाब जानने की उम्मीद में उसकी तरफ देखने लगी। परिधि खुद इस समय अधिराज के ऊपर पैर क्रॉस करके बैठी हुई थी, लेकिन उसने अधिराज को अपने सीने से ऐसे लगा रखा था जैसे अधिराज कोई छोटा बच्चा हो। परिधि ही जानती थी कि उसने अधिराज से उसकी मौत के बारे में कितनी मुश्किल से सवाल किया था, क्योंकि वह अधिराज से प्यार करती थी और अपने प्यार के बारे में ऐसे शब्द बोल पाना या ऐसा सोच पाना भी किसी के लिए कितना मुश्किल होता है, लेकिन परिधि मजबूर थी अधिराज से इस तरह के सवाल करने के लिए। अधिराज ने अपनी गर्दन नामे हिलाते हुए कहा, नहीं, मैं ये कभी सोच भी नहीं सकता कि मेरी स्वरा मेरे लिए इस तरह से दिन रात तड़पे या मेरे लिए खुद को जिंदगी भर मेरा गुनाहगार मानकर बैठी रहे और मैंने जितनी तकलीफ सही है उतनी वह कभी सहे, ये सोचकर भी मेरी आत्मा कांप जाती है। तो फिर आपने कभी यह सोचा है कि अगर आपकी स्वरा कहीं से भी आपको देख रही होगी तो उसे कितनी तकलीफ होगी? ये सोचकर कि अनजाने में ही आप खुद को उसकी मौत का गुनाहगार समझ कर बैठे हैं। आपने अभी अभी कहा कि आप सोच भी नहीं सकते कि आप किस तरह को तकलीफ हो। आपने खुद सोच है कि आपको तकलीफ में देखकर अगर वह आपको कहीं से भी महसूस कर सकती होगी, जो कि आप कहते हैं कि आपकी स्वरा हर पल आपके साथ है, तो वह मरने के बाद भी हर पल 100 मौतें मर रही होगी। परिधि अधिराज को समझाने की कोशिश कर रही थी और अचानक से उसके माथे पर किस करते हुए बोली, संभालिए खुद को, अधिराज, क्योंकि मैं अब आपको नहीं संभाल पा रही हूँ, आपको इस तरह से पल पल टूटा देखकर मैं भी अकेली पड़ रही हूँ। अगर आपकी इस हालात के बारे में माँ जी को पता चला तो वह एक बार फिर से टूट जाएगी और मैं अकेले सब कुछ नहीं संभाल पाऊंगी। इससे पहले कि सब कुछ बिखर जाए, प्लीज़ खुद को संभालिए अधिराज और हमें भी। कहकर परिधि अधिराज के होठों को किस करने लगी थी, क्योंकि अधिराज का इतना बड़ा पास्ट सुनकर कहीं ना कहीं वह भी कमजोर पड़ रही थी। उसे अब अपने और अधिराज के रिश्ते को लेकर डर लगने लगा था कि वह अपने और अधिराज के रिश्ते को संभाल पाएगी भी या नहीं, अधिराज को उसके अतीत से बाहर ला पाएगी या नहीं। परिधि की आंखों से भी आंसू बह रहे थे और अधिराज को अभी किस करती हुई यह लड़की वही थी जो हर पल उसे जीना सिखाने की कोशिश कर रही थी, जिसे अधिराज भी रोता हुआ नहीं देख सकता था। अधिराज ने भी परिधि का प्यार और उसकी परवाह देखकर उस पर अपनी बहन कस दी और उसकी किस्में उसका साथ देने लगा। अधिराज और परिधि एक दूसरे को डिपली किस कर रहे थे और साथ ही साथ उनके हाथ एक दूसरे के बालों में उलझे हुए थे। परिधि अधिराज को खोने के डर से इतनी डर गई थी कि वह अभी के अभी अधिराज का ढेर सारा प्यार चाहती थी, लेकिन वह अपनी यह डिमांड चाहकर भी अधिराज से नहीं कह सकती थी, क्योंकि अधिराज भले ही उसके साथ इंटीमेट हो चुका था, लेकिन अब तक वह चाहकर भी स्वरा की यादों से बाहर नहीं आ पाया था। वह परिधि से प्यार करने लगा था। ये बात कहीं ना कहीं अधिराज के मन में ये गिल्ट पैदा कर रही थी कि वह परिधि और स्वरा दोनों के साथ धोखा कर रहा है। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सकें। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।